हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। इस वीडियो के थ्रू मैं स्टार्ट कर रहा हूँ एक नई सीरीज़। इस सीरीज़ का नाम है aasan bhasha mein game dev. इस पूरी सीरीज़ के थ्रू, इस पूरे प्लेलिस्ट के थ्रू मैं ट्राई करूँगा कॉम्प्लिकेटेड game development concepts को एकदम बेसिक भाषा में बताने के लिए, ताकि अगर आप अपनी Game Development की जर्नी स्टार्ट कर रहे हो तो ये कॉन्सेप्ट्स को आप इजीली अप्लाई कर पाओ। अब ये जो कॉन्सेप्ट्स है कोई गेम इंजन स्पेसिफिक नहीं है, ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स है जो आपको आने ज़रूरी है। और कहीं ना कहीं पे मुझे लगता है कि बहुत सारे लोगों को एकदम बेसिक इन्फॉर्मेशन भी नहीं पता, एंड uh, मैं आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल हूँ ये सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन करने के लिए in very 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 simple terms. तो पूरी जो सीरीज़ होगी हिंदी के अंदर होगी। एंड इसी के साथ चलिए शुरुआत करते हैं पहले एपिसोड का। पहले एपिसोड में मैं आपको सिखाने वाला हूँ vectors used in game development. अब मैं एम एस पेंट यूज़ करने वाला हूँ आपको पूरा कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करने के लिए, और एकदम सिंपल भाषा रखूँगा, कोई एकदम रॉकेट साइंस नहीं होगा, कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज़ नहीं रहेगी। तो चलिए बिना किसी देरी के अभी हम लोग शुरुआत कर देते हैं। मैं मेरे कैमरा को थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि आपके पास पूरी स्क्रीन विजिबिलिटी रहे। दोस्तों, जब हम बात करते हैं Vectors के बारे में तो उस टाइम पे ये जो Vectors होते हैं एक्चुअल में आपको गेम के अंदर बहुत ही ज़्यादा काम आते हैं, स्पेशली जब आप एक थ्री डी और टू डी गेम बना रहे हो तो। इनफैक्ट ये जो कॉन्सेप्ट है वो दोनों थ्री डी और टू डी games में अप्लाई होता है। अगर आप कोई भी डायरेक्शंस के साथ डील करते हो तो vector mathematics is extremely important. अब Vectors कौन से कौन से होते हैं? एक होता है आपका एक्स, वाई एंड जेड, ठीक है। तो ये तीन आपके Vectors होते हैं। अब एक्स वाई जेड एक्चुअली होते क्या है वो मैं आपको ट्राई करूँगा एक्सप्लेन करने के लिए। अगर आपको ग्राफ आता है, ठीक है, मैथमेटिक्स में हम लोग ने सबने ग्राफ सीखा है, तो ग्राफ को जब आप प्लॉट करते हो तो दो एक्सिस होते हैं, एक होता है आपका एक्स एक्सिस और दूसरा होता है आपका वाई एक्सिस। ये तो हो गए आपके दो डायरेक्शंस, ठीक है, जहाँ पे वाई जो रहता है वो आपका अपवर्ड एक्सिस रहता है और एक्स रहता है वो आपका राइट एक्सिस रहता है यहाँ पे, राइट। तो यहाँ पे ये हो गया, ये मैंने एरो यहाँ पे डाल दिया। यहाँ पे अपने को पता है कि वाई एक्सिस है और एक्स एक्सिस है, मतलब ऊपर जाना है तो वाई यूज़ करना है, राइट में जाना है, लेफ्ट में जाना है तो एक्स यूज़ करना है। एक और एक्सिस होता है जो होता है आपका जेड एक्सिस। अब जैसे आप यहाँ पे देखोगे हम लोग ने यहाँ पे तीन लेटर्स लिखे हैं, एक है अपना एक्स, वाई और जेड, राइट। अब एक्स वाई जेड के साथ हम लोग ने एक्स का डेफिनेशन सीखा, वाई का डेफिनेशन सीखा, बट जेड रह गया। जेड मैं यहाँ पे भी प्लॉट कर सकता हूँ, बट वो I think थोड़ा सा मिसलीडिंग हो सकता है क्योंकि आ, हम थ्री डी में काम नहीं कर रहे, मैं आपको एम एस पेंट के ऊपर दिखा रहा हूँ। तो इस वजह से मैं स्क्रीन शेयर कर दे करना बंद करके मैं अभी आपको कैमरा की तरफ लेके आता हूँ, ठीक है। अब फंडामेंटली समझिए एक्स, वाई और जी का मतलब। वाई हमने देखा ऊपर है, ठीक है, मेरे हाथ के ऊपर ध्यान दीजिए, ऊपर मैं एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहा हूँ, ऊपर नीचे, ठीक है, ये हो गया आपका वाई। फिर एक्स हो गया आपका लेफ्ट राइट, यहाँ पे वापस मैं एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहा हूँ। और फिर जेड जो है वो हो गया आपका डेप्थ, ठीक है। कैसे मेरा हाथ कैमरा के आसपास आ रहा है, राइट, पास आ रहा है, दूर जा रहा है, ये जेड एक्सिस होता है। तो अब मैं वापस स्क्रीन शेयर कर देता हूँ और इसको यहाँ पे प्लॉट कर देता हूँ। क्योंकि मैं ये जेड एक्सिस को एक्चुअल में एम एस पेंट के अंदर बाहर नहीं कर सकता, इस वजह से मैं इसको ऐसे प्लॉट कर रहा हूँ in the form of a line that goes between X and Y, ठीक है। ये हो गया मेरा जेड एक्सिस। अब यहाँ पे आप देख सकते हो मैं यहाँ पे इसको properly with an arrow denote नहीं कर सकता, वो इस वजह से क्योंकि ये डेप्थ एक्सिस है, मतलब ये अंदर बाहर जा रहा है। तो अगर मान लेते हैं मुझे एक क्यूब ड्रॉ करना है, राइट, तो क्यूब के केस में अगर मैंने यहाँ पे एक स्क्वायर लिया और मैंने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ की, ठीक है, तो क्यूब में अगर मुझे ये ऐसा करना है तो देखिए कितना ईजीली मैं अभी एक थ्री डी क्यूब बनाने वाला हूँ और एटलीस्ट एक इल्यूजन आएगा आपको कि मैं एक थ्री डी क्यूब बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये क्यूब बना लिया और यहाँ पे इससे एक लाइन ड्रॉ कर दी, ठीक है। ऑब्वियसली ये एक्स्ट्रा पोर्शन आ गया, वो तो <laughs> मेरी ड्राइंग स्किल इतनी अच्छी नहीं है, बट ये देखिए ये हमने एक क्यूब बना लिया है। अब हम अगर किसी क्यूब को सामने सामने देखते हैं तो एक और बार मैं आपको स्क्रीन शेयर बंद करके बता देता हूँ। ये देखिए ये हो गया आपका क्यूब, ठीक है। अब क्यूब के अंदर ऑब्वियसली हम लोग ने यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने जो ड्राइंग बनाई है इसको मैं थोड़ा सा एनलार्ज कर देता हूँ ताकि मैं साइड बाय साइड आपको दिखा सकूँ। ये जो ड्राइंग है वो कुछ हमने ऐसी बनाई है, राइट। ये देखो ये ड्राइंग हमने ऐसी बनाई है। मैं यहाँ पे इसको इसी के साथ कंपेयर कर देता हूँ। ये अपनी ड्राइंग में अपने पास फ्रंट फेसिंग है, साइड फेसिंग है और अप फेसिंग है। तो ये हो गया आपका three D object. So basically this is the fundamental difference between a 2D object और 2D game and a 3D game. 3D games के अंदर डेप्थ होती है और वाइल 2D games के अंदर डेप्थ नहीं होती। अगर मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दूँ 2D games और 3D games के, तो 2D games are something like Angry Birds. अगर आपने एंग्री बर्ड्स देखा होगा तो मैं क्विकली आपके साथ एंग्री बर्ड्स के एक लेवल का स्क्रीन शेयर कर देता हूँ। अ, मैं क्विकली गूगल सर्च कर रहा हूँ और गूगल सर्च के थ्रू जो भी इमेजेस आएंगे वो मैं सर्च करके आपको यहाँ पे स्क्रीन शेयर करके वापस बता रहा हूँ। ये देखिए स्क्रीन शेयर कर दिया। आप इसको ऑब्जर्व कीजिए, Angry Birds is a two D game क्योंकि आप इसके अंदर डेप्थ में नहीं जा रहे हो। यहाँ पे आपने ये एक, अ, पोल है, इसके ऊपर से ऑब्जेक्ट्स बाउंस करा दिए, ये जो बर्ड्स हैं उनको बाउंस करा दिया, और ये बाउंस होने के बाद, अ, जब हम आगे जाते हैं तो ऑब्वियसली बर्ड्स बाहर नहीं आते, अंदर बाहर नहीं आते, राइट। तो इन अ वे ये एक टू डी गेम हुआ, इन अ वे नहीं, ये एक टू डी गेम ही है। बट अगर हम लोग बात करते हैं एक गेम जिसका नाम है सबवे सर्फर फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो सबवे सर्फर्स मैं अभी से सर्च करता हूँ, सबवे सर्फर्स।
अब अगर सबवे सर्फर देखें तो ये गेम के अंदर डेप्थ है। इसका मतलब है कि कैरेक्टर अभी अंदर जा रहा है, बाहर आ रहा है और फिर बाद में राइट में भी जा रहा है, लेफ्ट में भी जा रहा है, ऊपर भी जा सकता है, नीचे भी जा सकता है, राइट। तो ये हो गया एक example of a three D game. Obviously three D game है, इसका मतलब ये नहीं है कि स्क्रीन के बाहर आ जाएगा कोई character, but it basically means कि ये गेम के अंदर आप तीन तीन एक्सेस के साथ काम करते हो। एंड अगर आपको एक्सेस की इंफॉर्मेशन जाननी है तो these axes are stored inside data structure called as vectors. Okay, तो vector basically holds your information, holds the value of all your directions. मैं यहाँ पे फॉन्ट की साइज थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ और मैं अभी आप पे आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो x के अंदर अगर आपको मूव करना है, मान लेते हैं आ, ये जो कोऑर्डिनेट सिस्टम है ये आपका x, y और z पे मैप होता है, ठीक है। तो x अगर मैं बोलता हूँ ज़ीरो, y अगर मैं बोलता हूँ ज़ीरो और z अगर मैं बोलता हूँ ज़ीरो, इसका मतलब ये है कि ये जो ओरिजिन पॉइंट है वो आपका सेंटर हो गया, ठीक है। अब हम जब कोड लिखते हैं तो उस टाइम पे कोई भी गेम इंजन हो, अगर आपको किसी भी ऑब्जेक्ट को आगे बढ़ाना है, आगे मूव करना है, तो हम ये सारे डायरेक्शन Vectors के ऊपर निर्भर रहते हैं, ठीक है। तो अगर मान लेते हैं मुझे मूव करना है in X direction by ten units, okay, तो हम बेसिकली ये ग्राफ के ऊपर प्लॉट करते हैं। एंड कोई भी गेम इंजन अगर आप यूज़ करते हो, बी it unity और अनरियल इंजन, वहाँ पे आपके ऑब्जेक्ट में तीन प्रॉपर्टीज़ रहते हैं। एक होता है आपका, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पोजीशन, एक होता, एक मिनट यहाँ पे मैं वापस इसका फॉन्ट साइज बढ़ा देता हूँ, पोजीशन हो गया, फिर बाद में होता है आपका स्केल, और एक होता है आपका, ओके सॉरी, स्केल और रोटेशन। अब हर एक में, भले आप पोजीशन ले रहे हो या फिर स्केल ले रहे हो या रोटेशन ले रहे हो, हर एक प्रॉपर्टी के अंदर आपको एक्स, वाई और जेड देखने मिलेगा। आप सोचोगे कि अभी ये कैसा होगा, पोजीशन के अंदर एक्स है, वाई है, जेड है, स्केल के अंदर एक्स है, वाई है, जेड है, और रोटेशन के अंदर एक्स है, वाई है और जेड है, राइट। अब ये काम कैसे करेगा एग्जैक्टली? तो मान लेते हैं कि आपके पास ये एक आ, सर्कल है, ठीक है, ये सर्कल आ गया, ये सर्कल रहेगा आपका यहाँ पे। अब ये है ज़ीरो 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 पे, हम इसको अगर मूव कराना चाहते हैं, मान लेते हैं इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूँ ताकि मैं इसको प्रॉपरली शिफ्ट कर पाऊँ। इसको मुझे अगर मूव करना है in X direction by ten units, तो मैं ऐसा एक कोड लिखूंगा जो मेरे पोजीशन के एक्स वैल्यू को एक्सेस करेगा और उसको दस यूनिट से आगे बढ़ाएगा।
सेम चीज़ अगर मुझे इसको वाई डायरेक्शन में मूव करना है तो पोजीशन का वाई कोऑर्डिनेट मैं यूज़ करूँगा। अब सेम कॉन्सेप्ट स्केल में भी अप्लाई होता है। मान लेते हैं कि मुझे इसका स्केल एक्स एक्सिस में बढ़ाना है, ओके, तो मैं जब इसको स्केल करूँगा तो ये ऑब्जेक्ट कुछ इस तरीके से स्केल होगा। मैं इसको थोड़ा सा साइड में ले लेता हूँ तो आपके, आपको प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग मिले। तो स्केल अगर मैं एक्स डायरेक्शन में कर रहा हूँ तो मेरा ऑब्जेक्ट कुछ इस तरीके से स्केल होगा। अगर मैं उसको वाई डायरेक्शन में स्केल कर रहा हूँ तो मेरा ऑब्जेक्ट कुछ इस तरीके से स्केल होगा। एंड सिमिलरली अगर वो जेड साइड में मैं स्केल कर रहा हूँ तो फिर वो जेड एक्सिस में, इनफैक्ट डेप्थ एक्सिस में स्केल होगा। टू डी गेम्स के अंदर आप, जैसे मैंने बोला, दो एक्सिस के ऊपर काम करते हो, तो इस वजह से ये स्क्रीन के ऊपर मैं आपको सिर्फ टू डी ऑब्जेक्ट के रिलेटेड बता पाऊँगा। अगर आपको थ्री डी का इन्फॉर्मेशन चाहिए तो उसको भी मैं कवर करूँगा, बट I think वो मुझे एक गेम इंजन के अंदर डेमोन्स्ट्रेट करना पड़ेगा। सेम चीज़ होता है with regards to rotation as well. Rotation भी आप एक एक्सिस में कर सकते हो, दो एक्सिस में कर सकते हो या फिर तीन एक्सिस में कर सकते हो। सिमिलरली अगर मुझे आ, ये तीनों वैल्यूज़ मॉडिफाई करनी है तो आप वो भी कर सकते हो। मान लेते हैं आपको एक्स और वाई अगर आप स्केल कर रहे हो, राइट, which means आपका जो ऑब्जेक्ट है वो यूनिफॉर्मली स्केल होगा, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे एक्स की वैल्यू भी बढ़ा रहा हूँ और वाई की वैल्यू भी बढ़ा रहा हूँ। और अगर मैं इसको मान लेते हैं यहाँ पे रख रहा हूँ फॉर एग्जांपल, और इसको यहाँ पे मूव कर रहा हूँ, तो मैं इसको एक्स डायरेक्शन में भी मूव कर सकता हूँ, वाई में भी मूव कर सकता हूँ। और जो भी आप यहाँ पे इसको प्लेस करोगे, फॉर एग्जांपल मे बी ये हो गया एक्स एज, जस्ट मैं एक रैंडम नंबर ले रहा हूँ, एक्स की वैल्यू हो गई यहाँ पे फाइव और वाई की वैल्यू हो गई सिक्स, विच बेसिकली मीन्स कि अभी अपना ऑब्जेक्ट जो है वो एक्स वाले डायरेक्शन में पाँच यूनिट से मूव हुआ है और वाई डायरेक्शन में छः यूनिट से मूव हुआ है। ऑल इन ऑल यही होता है द कॉन्सेप्ट ऑफ Vectors. और Vectors के अंदर काफ़ी सारा दूसरा भी कॉम्प्लिकेशंस आता है, जैसे आप वेक्टर को you know direction vector एक चीज़ होता है कि कौन से डायरेक्शन में जा रहा है, but at the same time अगर आपको मान लेते हैं एंग्री बर्ड्स जैसा कोई एक गेम बनाना है तो उस केस में आपको एक चीज़ लगेगी, that is आपको डायरेक्शन वेक्टर लगेगा, विच बेसिकली मीन्स कि आपको ऑब्जेक्ट को कौन से एंगल में थ्रो करना है। तो वो केस में आपको लगेगा एसेंशियली एक चीज़ जिसका नाम है नॉर्मलाइज्ड वेक्टर। अब नॉर्मलाइज्ड वेक्टर क्या होता है, ज़्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। नॉर्मलाइज्ड वेक्टर मतलब ये है कि वेक्ट, एक वेक्टर जिससे आपको पता चलता है कि आपका ऑब्जेक्ट कौन सी डायरेक्शन में फेस कर रहा है। मान लेते हैं कि ये मेरा हाथ है, ठीक है, ये मेरा हाथ ऐसे रोटेट हुआ तो इसका मतलब ये है कि मेरा हाथ अभी मान लेते हैं अभी मैं स्क्रीन को ऐसे रखता हूँ, ठीक है, तो आप देख सकते हो ये हो गया मेरा एक्स एक्सिस, ये हो गया मेरा वाई एक्सिस। अब जब मेरा हाथ ऐसे रोटेट होता है तो मेरा हाथ एक्स में रोटेट हुआ है थोड़ा सा और वाई में रोटेट हुआ है थोड़ा सा। तो जो मेरा जो ऑब्जेक्ट है, जो मेरा हाथ है, वो इस साइड में जो रोटेट हुआ है, ये जो चीज़ है, ओके, ये जो एंगल है, that is my normalised vector, okay. और नॉर्मल वेक्टर एसेंशियली आपको एक्स और वाई की वैल्यू देता है और वो बताता है कि ऑब्जेक्ट कौन से डायरेक्शन में रोटेटेड है, जिससे आपको पता चलता है कि आपको ऑब्जेक्ट कौन से डायरेक्शन में थ्रो करना है, राइट। I hope ये जो इतना मैथ्स मैंने आपको बोला वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको आसान भाषा लगी, अगर आपको लगा कि ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया है, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, मैं ऐसे और वीडियोस डालूंगा जिससे आपको हेल्प हो जाए। और बताइए मुझे कि आपको ये कॉन्सेप्ट कैसे लगे, ताकि अगर सिमिलर कॉन्सेप्ट आपको अगर समझ में आ गया, ग्रास्प कर दिया, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा ये सारे वीडियोस बना के आपको एजुकेट करने में। So that's it for this video दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, मैंने ये कुछ नया ट्राई किया है, तो मुझे बता दीजिए कमेंट सेक्शन के थ्रू, एंड मैं ऐसे और वीडियोस बनाऊंगा आप सभी लोगों के लिए, सो that आपको अपनी Game Development जर्नी में हेल्प हो। That's it for this video दोस्तों। uh, मैं मिलता हूँ आपको मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।